नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। पश्चिम बंगाल, बिहार और महाराष्ट्र के बाद झारखंड का जमशेदपुर जल उठा है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिरकार वहां क्या हुआ था, पुलिस कैसे नहीं कंट्रोल कर पाई। तो वहां पे हिंसा की सुगबुगाहट शनिवार शाम को ही शुरू हो गई थी। रविवार शाम तक उसने रौद्र रूप ले लिया, जिसके बाद इलाके में 700 से अधिक फोर्स की तैनाती की गई। स्थिति को काबू करने के लिए दौरान एसएसपी समेत कई पुलिसकर्मी घायल हो गए। इस हिंसा के कारण इलाके में तनावपूर्ण माहौल बना हुआ है। वीडियो देख करके अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वहाँ की क्या स्थिति है। दरअसल शास्त्री नगर ब्लॉक नंबर थ्री चौक पर स्थित हाई मास्क लाइट में बंधे बजरंग बली झंडे के बांस में पॉलीथीन में आपत्तिजनक चीज बंधे होने पर लोगों की नज़र पड़ी। कदम थाना की पुलिस पहुंची। एक पुलिस के जवान ने पॉलीथीन को हटाकर झाड़ी में ले जाकर छुपा दिया। रात आठ बजे लोगों की भीड़ शास्त्री नगर ब्लॉक नंबर तीन में जुट गई। कार्रवाई की मांग को लेकर भाजपा समेत कुछ धार्मिक संगठन के लोगों ने हंगामा किया। थोड़ी देर में अन्य धार्मिक संगठन के लोग भी मौके पर पहुंच गए। रात ग्यारह बजे पुलिस ने समझा बुझाकर मामला शांत करा दिया। वहां फोर्स की तैनाती कर दी गई। शनिवार का यह घटनाक्रम किसी तरीके से गुजर गया। रविवार सुबह ग्यारह बजे कदमा शास्त्री नगर ब्लॉक नंबर दो में दो धार्मिक समुदाय के लोग व शांति समिति के साथ पुलिस ने बैठक की। रविवार शाम छः बजे कदमा शास्त्री नगर ब्लॉक नंबर दो स्थित एक धार्मिक स्थल में कुछ संगठनों की बैठक रखी गई। उसी दिन साढ़े छः बजे दोनों समुदायों के बीच पत्थरबाजी शुरू हो गई। सात बजे सिटी एसपी के विजय शंकर, एसडीओ पीयूष सिन्हा समेत तमाम अधिकारी मौके पर पहुंचे। दोनों पक्षों को खदेड़ा, बावजूद इसके पत्थरबाजी होती रही। इसी बीच दुकान व बाइक में आग लगा दी गई। पुलिस के बार बार खदेड़ने के बावजूद एक समुदाय से पत्थरबाजी जारी रही। इसी बीच दूसरे समुदाय के लोग भी चौक पर जुट गए और नारेबाजी करने लगे। रविवार शाम साढ़े सात बजे झारखंड अग्निशमन और टाटा स्टील की दमकल गाड़ी ने आग पर किसी तरह से काबू पाया। एसएसपी प्रभात कुमार घटनास्थल पर पहुंचे और पत्थरबाजों को वहां से खदेड़ा। सुनिए वो क्या कह रहे हैं।
है। सिचुएशन अभी पीसफुल है। जो लोग भी इकट्ठा हुए थे सब लोगों को अपने अपने घर भेज दिया गया। आप देख रहे हैं पूरे इलाका में फोर्स तैनात कर दी गई है और पूरे इलाका में पुलिस गश्ती कर रही है। अभी किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है।
धारा चवालीस भी लगाई है।
जी जी।
जवान तैनात रात के
हाँ, जो भी फोर्स हमारे पास था, बाहर से भी फोर्स आए हैं, एक कंपनी रैफ लगी हुई है। पूरे इलाका में फोर्स अभी गश्त कर रही है और अभी माहौल एकदम पीसफुल है। अभी अब जैसा आप देख रहे हैं कि सभी लोग तितर बितर हो गए हैं।
हिरासत में भी लोग।
जी, कुछ लोगों को हिरासत में लिया गया है। नहीं, अभी घायल की सूचना तो नहीं है किसी।
रविवार रात दस बजे उपायुक्त विजय जाधव घटनास्थल पर पहुंची। भाजपा नेता अभय सिंह को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। पुलिस उन्हें बिष्टुपुर थाना ले गई। रैपिड एक्शन फोर्स की टीम ने संवेदनशील इलाके में फ्लैग मार्च किया। जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय ने भाजपा नेता अभय सिंह से बिष्टुपुर थाने में मुलाकात की और सबसे बातचीत की कोशिश हो रही है। फिलहाल स्थिति में पुलिस ने नियंत्रण पा लिया है, लेकिन हिंसा की जो आग भड़की है वो अभी जल रही है। बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है। रहिए बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.